Hello दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel YT Prep Up पर। तो आज हम लोग सर्ड्स एंड इंडिसेज पढ़ेंगे, ठीक है। तो इसमें एग्जैक्टली करना क्या होता है, एक्सपोनेंट एंड पावर का खेल होता है, उसको समझना है आपको, और बहुत आसान होता है, बस धीरे धीरे वन बाय वन समझेंगे और उस पर क्वेश्चन करते हुए चलेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कम समय लेते हुए। अब अगर कोई शेयर करना चाह रहे हैं तो जल्दी से अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए, और जो नए इस चैनल पे वो सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे प्रेस कर दीजिए, और जो पुराने हैं वो लाइक कर दें। अभी नहीं करना है तो दस मिनट बाद पढ़ के कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो क्या हमारा टॉपिक है, surds and indices. Surds and indices है क्या एग्जैक्टली? तो इसमें एक चीज कॉमन है, बस एक बात समझिएगा बारीकी से। क्या समझना है? एक बात समझना है कि एग्जैक्टली ये क्या कहना चाह रहा है। सबसे पहले हम एक्सपोनेंट एंड पावर को समझेंगे। एक्सपोनेंट एंड पावर या पावर एंड रेडिकल भी बोलते हैं, पावर एंड रेडिकल भी बोलते हैं। एक्सपोनेंट और पावर सेम होता है और पावर एंड रेडिकल बोलते हैं, ठीक है। या फिर बेस एंड पावर समझिए, ठीक है, जो समझना है समझिए। तो क्या करते हैं, मान लीजिए फाइव पे पावर स्क्वायर है, आपको पता है इसको क्या कहते हैं, फाइव पे पावर स्क्वायर कहते हैं। तो आप इसको क्या कीजिएगा, फाइव इंटू फाइव, दो बार है तो दो बार करेंगे। अगर फाइव पे पावर क्यूब होता तो इसको क्या लिखते हैं, five into five into five, और जो इसका ट्वेंटी फाइव और इसका वन टू फाइव हो जाता है, ठीक है। अगर यहाँ फाइव पे पावर फोर होता तो क्या लिखते, five into five into five into five, तो इसको मल्टीप्लाई करते तो क्या आ जाता, सिक्स टू फाइव आ जाता। क्लियर है? तो ये होता है। तो ये तो बहुत आसान हो जाता है, लेकिन मुश्किल कब होने लग जाता है, जब आपको जब आपको क्या मिलने लग जाता है, फ्रैक्शन में मिलने लग जाता है। अब हम आपको दे दें कि 25 पे पावर दो बाय पांच है, 25 पे पावर टू बाय फाइव है। अब क्या होगा आंसर इसका, इसको सॉल्व करना है। तो हम एग्जैक्टली ये समझते हैं कि जब फ्रैक्शन में पावर हो तो इसका मतलब क्या होता है। पहले अगर ये आपका क्लियर है ना कि अगर फ्रैक्शन में आपका पावर है तो इसका मतलब एग्जैक्टली क्या होता है, अगर आपको ये क्लियर है तो आप बहुत आसानी से इस चैप्टर को समझ जाएंगे। तो हम पहले ये क्लियर कर लेते हैं, फिर उसके बाद बहुत सारा क्वेश्चन बनाएंगे डिफरेंट डिफरेंट टाइप का, और हर कंडीशन पढ़ेंगे जो भी इसका कंडीशन होगा, ठीक है। तो चलिए समझते हैं पहले।
कि जब भी पावर हो, समझिएगा, पावर में टू बाय फाइव है, इसका मतलब है कि इस नंबर पे ये स्क्वायर है, इस टू का मतलब क्या हो गया, ये स्क्वायर है, इसमें कोई परिवर्तन नहीं। लेकिन जो डिनोमिनेटर है, हम इसको ऐसे लिख सकते हैं one by five, two by five को हम लिख सकते हैं ना two into one by five, ठीक है। ये टू तो आपका इस पे पावर है, लेकिन वन बाय फाइव के पावर को आप कैसे डिनोट करेंगे? एक है मतलब समझ रहे हैं कि वही नंबर, टू है मतलब समझ रहे हैं उस नंबर इंटू उसका एक और, तो फाइव इंटू फाइव, थ्री है तो तीन बार मल्टीप्लाई करेंगे five into five into five. लेकिन वन बाई फाइव मतलब कैसे निकालेंगे? तो इस वन बाई फाइव का एग्जैक्टली मतलब क्या हो जाता है समझिएगा। जब भी पावर पर आपको वन बाई फाइव मिल जाए, वन बाई सिक्स मिल जाए, वन बाई सेवन मिल जाए, पावर पे आपको वन बाई थ्री मिल जाए, बेस पे आपको वन बाई टू मिल जाए, यहाँ भी बेस पे आपको वन बाई थ्री मिल जाए, चाहे बेस पे आपको वन बाई टू मिल जाए, वन नहीं मिलेगा। देखिए बेस पे वन रहे इसका मतलब है सेम नंबर, तो वन तो कहीं लिखा हुआ मिलता ही नहीं, क्यों देगा, ठीक है। जिस पे कुछ नहीं उस पे खुदा, खुदा एक है तो एक हो गया, ठीक है। लेकिन वन बाई टू को हम इस पे पावर देंगे, वन बाई थ्री को इस पे देंगे, इस पे वन पावर है वन बाई सेवन, तो ऐसे इन सब का एग्जैक्टली मतलब क्या होता है अच्छे से समझिएगा। ये जो आपका वन बाई टू है, ये जो वन बाई थ्री है, वन बाई सेवन है, वन बाई सिक्स है, या फिर वन बाई फोर होता, तो ये सब का एग्जैक्टली मतलब क्या होता है? ये सिंबल आपको कुछ जाना पहचाना हुआ लग रहा होगा। तो ये जो टू आता है, इस वन बाय टू के फॉर्म को हम क्या करते हैं, अंडर रूट में ले आते हैं, ठीक है। अब जब रूट दे देते हैं तो टू है तो यहाँ पे टू, अब जैसे वन बाय थ्री था तो यहाँ पे थ्री हो जाएगा, ठीक है, और जो नंबर होगा इसके अंदर आ जाएगा। इस वन बाय थ्री को हम ऐसे लिख सकते हैं कन्वर्ट करके, अच्छे से समझिए। इस वन बाय टू को ऐसे लिख सकते हैं कन्वर्ट करके। वन बाय फोर है तो कैसे लिखेंगे बताइए, थोड़ा लिखिए। क्या करना है, ये बनाना है यहाँ पे फोर, अब यहाँ पे जो नंबर होगा वो, अगर वन बाय सिक्स है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, यहाँ पे सिक्स और यहाँ पे जो नंबर है वो। क्लियर हुआ कि इन दोनों का मतलब क्या होता है? अब एग्जैक्टली अगर टू बाय फाइव साथ में है तो समझिए वन बाय फाइव के बदले क्या हो गया, ये देंगे यहाँ पे फाइव हो गया, और टू है तो जो नंबर होगा उस पर स्क्वायर हो जाएगा। अब पूरा क्लियर हुआ कि ये जो पावर पर फ्रैक्शन होता है इसका एग्जैक्टली मतलब क्या होता है, जो न्यूमरेटर होता है वो तो जैसा का तैसा रह जाता है, लेकिन जो डिनोमिनेटर में होता है जो कि वन बाय नंबर के टर्म में जा सकता है, जैसे one by five, one by six, one by four, one by three, one by two, तो उसको हम क्या करते हैं, इस रूट के फॉर्म में ले आते हैं, और यही इसका मतलब होता है, ठीक है। क्लियर है, समझ में आया? ठीक है, तो अब समझ में आ गया होगा इतना से। अब आपको अब इस पे क्वेश्चन बना के आपको सिखाते हैं कि कैसे सॉल्व किया जाता है, ठीक है।
अब समझिएगा कि आपको दे दिया गया है इक्यासी पे पावर वन बाय फोर, ठीक है, ट्वेंटी सेवन पे पावर वन बाय थ्री, आपको दे दिया गया है नाइन पे पावर वन बाय टू। अब क्या करना है इसमें, आपको क्या पता है कि ये कर देना है, वन बाय फोर के बदले क्या हो जाएगा, यहाँ पे फोर और अंदर में इक्यासी, और यहाँ पे एक था इसलिए इस पे भी पावर वन रह गया, तो कुछ नहीं, बस एट्टी वन। यहाँ पे ट्वेंटी सेवन है तो क्या हो जाएगा, क्यूब रूट ट्वेंटी सेवन, यहाँ पे वन बाई टू है तो स्क्वायर रूट नाइन। और एक बात हमेशा याद रखिएगा कि स्क्वायर रूट को कुछ नहीं लिखता है, क्योंकि सबसे छोटा जो टर्म अंडर रूट का होता है वो होता है स्क्वायर रूट, तब क्यूब रूट, फिर फोर का रूट, फिर फाइव का रूट, फिर सिक्स का रूट, फिर इन्फिनाइट तक का रूट हो सकता है। लेकिन स्टार्टिंग कहां से होता है, टू से। तो ये अंडरस्टूड है, ये सबको पता है, इसलिए बुक में या क्वेश्चन में कहीं भी टू के साथ टू यूज नहीं करेगा। अगर सिर्फ आपको ये दिख रहा है तो इसका मतलब ही होता है स्क्वायर रूट। इसका मतलब क्या होता है, स्क्वायर रूट। इस बात को क्लियर रखिए। ऐसा नहीं अब आप एग्जाम में इसको वन समझ लीजिएगा, कुछ नहीं दिया रहा वन समझ लीजिएगा, नहीं, इसका मतलब ही होता है स्क्वायर रूट। इसके बाद जितना भी रूट बनेगा उस पर लिखा रहेगा, थ्री रहेगा तो थ्री, फोर रहेगा तो फोर। और देखिए अगर आप फ्रैक्शन को रूट में कन्वर्ट कर सकते हैं तो रूट को आप फ्रैक्शन में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। कैसे? अगर रूट पर थ्री है, यहां मान लीजिए एट्टी वन है, तो हम इसको क्या करेंगे, एट्टी वन पे वन बाय थ्री लिख सकते हैं। क्लियर है इतना? क्लियर है, समझ में आया? तो ये हुआ आपका तरीका। इतना समझ गए होंगे कि क्या किया जाता है। तो आप समझ गए होंगे कि अगर आपको फ्रैक्शन में दिया रहे तो आप किस फॉर्म में लिख सकते हैं। तो अगर आपको एग्जाम में ये रहे और आपको ऑप्शन में अगर ऐसा दिया रहे तो आप ऐसे डायरेक्ट टिक कर देंगे, ठीक है, और टू का नहीं लिखा रहेगा, ठीक है, तो हम लोग भी नहीं लिखते हैं। समझ गए? इतना समझ में आया? लेकिन एग्जाम में कोई हलवा तो है नहीं जो कि इसको इस फॉर्म में लिखने के लिए देगा। ये बस एक आपका बेसिक कंसेप्ट तैयार किए कि अगर ऐसा फ्रैक्शन में दिख रहा है तो आप उसको एग्जैक्टली ऐसा लिख सकते हैं। जो आपको पीछे पड़ा है उसी को यहाँ क्वेश्चन पर आपको करके दिखाए। समझ में आया? समझ में आया? ठीक है। अब चलिए देखते हैं कि एग्जाम में सवाल कैसा पूछा जाता है, वो समझते हैं। तो एग्जाम में आपको दिया रहेगा कि 81 है, इस पे दे दिया रहेगा 4, यही आपको डायरेक्ट एग्जाम में रहेगा। अब आपको पता है कि हम इस रूट फोर को किसमें कन्वर्ट कर सकते हैं, 81 पे पावर ये क्या हो जाएगा, वन बाय फोर में कन्वर्ट कर सकते हैं, पावर में फ्रैक्शन बन के चला जाता है। क्लियर है? इस रूट फोर को हम वन बाय फोर लिख सकते हैं पावर पर, ठीक।
सेम क्वेश्चन, अगर यहाँ पे थ्री रहा ट्वेंटी सेवन तो इसको क्या लिख सकते हैं? तो ट्वेंटी सेवन पे पावर वन बाई थ्री लिख सकते हैं, पता है आपको। अगर यही नाइन में रहा तो टू का तो लिखते नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा? नाइन पे वन बाई टू हो जाएगा। क्लियर है? अगर एग्जाम में ये ऑप्शन में दिखा तो ठीक है, नहीं दिखा तो हम इसको सॉल्व करेंगे। क्या होगा देखिएगा, 81 को क्या लिख सकते हैं? कौन सा ऐसा नंबर है जिसको आपस में चार बार मल्टीप्लाई किया जाए, उसी नंबर को खुद से चार बार मल्टीप्लाई किया जाए तो 81 आ जाए, तो थ्री है। क्या होता है आपका? देखिए three into three into three into three power one by four, इक्यासी आता है आपका। अब इसको क्या लिख सकते हैं? थ्री के पावर फोर और पहले से वन बाई फोर था, पावर जब डबल पावर हो जाए तो वापस में क्या होता है? मल्टीप्लाई होता है। हमेशा याद रखिए जब डबल पावर एक साथ रहे तो वापस में मल्टीप्लाई हो जाता है, तो ये क्या हो जाएगा? थ्री पे four into one by four, four four cut गया, तो इसका आंसर थ्री। थ्री आंसर हो गए। कितना आंसर हो गया? थ्री। क्लियर है? अब इस पे आ जाइए, सत्ताईस को क्या लिख सकते हैं? इसको भी थ्री का क्यूब लिख सकते हैं और वन बाई थ्री ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई होता है, कैंसिल, थ्री का power one equal to three. इसको भी थ्री का स्क्वायर लिख सकते हैं और वन बाई टू पहले से टू टू कैंसिल, तो आंसर क्या हो गया? थ्री। क्लियर है? समझ में आया कि एग्जाम में आपको ये दिया रहेगा, आपको निकालना ये ऑप्शन में आपको थ्री दिखेगा। ठीक है, समझ में आया? चलिए और कुछ है इस पे वन बाय वन सबको सीखते हैं। अब आते हैं कि एक्सपोनेंट एंड पावर को पढ़ते हैं। आप अंडर रूट वाले सारे टर्म को समझ गए होंगे कि क्या है कैसे है। मीन्स अगर पावर फ्रैक्शन में हो तो उससे हम कैसे डील कर सकते हैं, ये अब आपको क्लियर हो गया होगा। और एग्जाम में जैसा सवाल पूछा जाता है वो भी बता दिए। और इसमें बहुत सारा बच रहा है, इसका ascending order descending order arrange करने के लिए सिखाएंगे, फिर इसका मल्टीप्लाई और डिवीजन सिखाएंगे। लेकिन उससे पहले एक चीज जानना बहुत जरूरी है कि exponent and power and power and radical आपको जानना बहुत जरूरी है। तो अब इसको वन बाय वन पहले इसको सीख लेते हैं, इसका वन बाय वन सारा मेथड जान लेते हैं, फिर हम लोग उस पर चलेंगे, वन बाय वन कवर करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले समझिए कि अगर p पे पावर m हो इंटू p पे पावर n हो, ठीक है, पहला कंडीशन है ये कि अगर बेस सेम हो, बेस क्या हो, सेम हो, नॉर्मल एक्सपोनेंट पावर आपको पढ़ा रहे हैं, ठीक है, अगर बेस सेम हो आप लिख सकते हैं if base are equal और आपस में वो दोनों मल्टीप्लाई हो रहा हो, ठीक है, if the product of two number या फिर if the product of two means समझिए कि एक्सपोनेंट एंड पावर का दो नंबर है आपस में मल्टीप्लाई हो रहा है, ठीक है, सिंपल समझिए कि दो नंबर है दोनों का प्रोडक्ट कर रहे हैं, बेस अगर सेम हो रहा है तो पावर क्या होगा, एडेड हो जाएगा। Base are same in multiplication then power will be added. Power क्या हो जाएगा आपका, एक दूसरे के साथ ऐड हो जाएगा। क्लियर है, इतना समझ में आया? अब क्या करना है, हम इसका रिजल्ट क्या लिखेंगे यहां समझिएगा कि बेस दोनों जगह p है तो हम एक p लिखेंगे और पावर आपस में बस ऐड हो जाएगा तो हम क्या कर देंगे इसको m plus n। अब आपको कहीं भी अगर ऐसा क्वेश्चन दिख गया तो हम उसको इस फॉर्म में लिख सकते हैं। कैसे समझिएगा, फाइव पे पावर टू इंटू फाइव पे पावर सिक्स है। हम इसको क्या करेंगे शॉर्ट में, बेस सेम हो गया, बेस सेम है तो पावर क्या हो जाएगा, एडेड हो जाएगा जब मल्टीप्लाई रहेगा। इन मल्टीप्लीकेशन, इस बात को याद रखिएगा, मल्टीप्लीकेशन में सिर्फ ऐड होता है, ठीक है। अगर बेस सेम हो और आपस में मल्टीप्लाई हो रहा हो तो पावर क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे फाइव और टू प्लस सिक्स, तो क्या हो जाएगा फाइव पे पावर एट। क्या क्लियर हुआ, क्या क्लियर है बताइए। अब अगर यहाँ सिर्फ फाइव इंटू फाइव पे पावर सेवन होता तब भी क्या होता, यहाँ पे कुछ नहीं मतलब वन है तो one plus seven equal to क्या हो जाएगा फाइव पे पावर एट। क्या क्लियर हुआ, बहुत आसान है, समझ में आ गया। तो ये था आपका पहला कंडीशन, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब आते हैं दूसरे पर। सेकेंड क्या है, सेकेंड भी सेम है, सिर्फ क्या है मल्टीप्लीकेशन के बदले डिवीजन। जब डिवीजन होगा, if the base are same in division, अगर डिवीजन का केस होगा, in case of division bases are equal then power will be subtracted. जब डिवीजन का केस आएगा, जब बेस सेम हो जाएगा इसमें, तो इस पावर क्या हो जाएगा आपस में सब्ट्रैक्टेड हो जाएगा। अब आप समझ गए होंगे कि आपको करना क्या है, क्या करना है यहां पर, बस p और क्या हो जाएगा m minus N। क्या क्लियर है, कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ बताइए, कंसेप्ट क्लियर हुआ? बहुत आसान था दोनों। तो ये दोनों एग्जाम में आपको देखने के लिए हमेशा मिलता है सर्ड्स एंड इंडिसेज का जब क्वेश्चन आएगा तो। अब देखिए आइए समझते हैं कैसा क्वेश्चन इस पर रहेगा। तो आपको रह सकता है कि पांच के पावर स्क्वायर डिवाइड फाइव का पावर सिक्स, ठीक है, नहीं तो यहां सिक्स कर दीजिए और यहां टू कर दीजिए, ज्यादा आसान, ठीक है। अब क्या करना है, इसको पावर को सब्ट्रैक्ट कर देना है, तो छह में से दो गया तो चार, तो फाइव के पावर क्या हो गया फोर, यही आपका क्या हो जाएगा आंसर। क्या क्लियर है बताइए, क्लियर है?
अब चलिए आगे समझते हैं कि क्या करना है। इस पर और भी क्वेश्चन आता है तो हम आपको वो समझाते हैं पहले कि इस पे और क्वेश्चन कैसे पूछा जा सकता है जो कि एग्जाम में आता है। 32 पे पावर x into सोलह पे पावर टू एक्स है आपका गिवन है, ठीक है, और यहाँ पे दे दिया गया है 2 पे power 64, then find the value of x, then find value of x पूछ दिया। देखिए ये क्वेश्चन सर्ड्स एंड इंडिसेज का क्वेश्चन है, आप जो पढ़े उसी से सवाल आ रहा है आपको, ठीक है, क्लियर है। तो इसको कैसे आप बनाइएगा, एग्जाम में ये सवाल पूछा जा रहा है, पूछा जाता है, तो कैसे इसको सॉल्व करेंगे। तो हम क्या पढ़ें कि जब भी ऐसा कंडीशन होगा, पावर होगा, दो नंबर होगा, मल्टीप्लाई होगा, तो बेस सेम होना चाहिए। तो हम कोशिश क्या करेंगे, बेस सेम करने का। अब कोई लोग इसको बत्तीस पे पावर एक्स, इसको सोलह पे पावर दो एक्स, अब सोलह का स्क्वायर निकालेगा, दो सौ छप्पन पे पावर एक्स ले आएगा। अब उसके आगे आप क्या कर सकते हैं, कुछ नहीं, गड़बड़ हो जाएगा, गलत हो जाएगा। इसका एक ही तरीका है, one one means only one method है इसका। क्या करना है इसमें आपको, बेस सेम करना है। तो बेस सेम कैसे होगा, बेस सेम ये 32 है तो कैसे इसको 2 में कन्वर्ट करना है, तो 32 को हम 2 के पावर 5 लिखते हैं और x है तो क्या हो जाएगा, बताए थे अभी ये दोनों आपस में क्या होता है मल्टीप्लाई। 16 को क्या लिखते हैं, 2 पे पावर 4 लिखते हैं और यहाँ क्या हो जाएगा टू एक्स, और ये 2 पे पावर चौसठ है ही पहले से। अब ये क्या हो गया, 2 पे पावर फाइव एक्स, ये 2 पे पावर एट एक्स आपस में मल्टीप्लाई है, और ये 2 पे पावर सिक्सटी फोर। अब क्या होगा, बेस सेम तो पावर will be added, तो 2 पे power five x plus eight x equal to two पे पावर सिक्सटी फोर। तो ये क्या हो गया, 2 पे पावर तेरह एक्स इक्वल टू दो पे पावर चौसठ। अब हमको एक्स का वैल्यू निकालना है तो हम क्या करेंगे, बेस इक्वल, जब भी ऐसा कंडीशन आ जाए, समझिएगा अच्छे से, इसी-, इसीलिए से ये क्वेश्चन आपके लिए लिए है। जब बेस इस कंडीशन में आ जाए कि इधर भी 2 पे पावर समथिंग, इधर भी 2 पे पावर समथिंग, और ये दोनों आपस में इक्वल में है, तो इसका पावर भी आपस में क्या हो जाएगा, इक्वल। अच्छे से समझिए कि जब दोनों का बेस इक्वल हो जाए और एक दूसरे के बराबर में रहे, पावर कितना का भी डिफरेंस रहे, कुछ भी रहे, वो दोनों अगर बराबर पे दिख रहा है आपको तो पावर भी आपस में क्या होगा, इक्वल हो जाएगा। तो तेरह x equal to sixty four, then x equal to क्या हो जाएगा, सिक्सटी फोर बाई थर्टीन। यही आपका क्या हो जाएगा आंसर। क्लियर है, क्लियर हुआ, समझ में आया, समझ में आ गया होगा। तो इसी मेथड से आपको सॉल्व करना है, बहुत आसान है, बस one by one concept clear रखिए कि जो हम पढ़ रहे हैं उसका यूज कैसे करना है, समझ में आ गया। अब आइए इसी को और देखते हैं, डिवीजन में भी देख लेते हैं। अगर यहां मल्टीप्लीकेशन के बदले डिवीजन होता, अगर मल्टीप्लीकेशन के बदले डिवीजन होता तो क्या करते? तो क्या होता है, डिवीजन के केस में सब्ट्रैक्ट हो जाता है, तो five x minus eight x हो जाता है और इक्वल टू टू पे पावर सिक्सटी फोर। तो ये टू पे पावर क्या हो जाता है, minus three x equal to two पे पावर सिक्सटी फोर। तो इसमें भी सेम कंडीशन, अगर बेस इक्वल है और इक्वल के इधर उधर है, सिर्फ सिंगल बेस बच रहा है और उस पर कुछ पावर है, इधर भी सिंगल बेस उस पर कुछ पावर है, तो पावर भी आपस में क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा अगर बेस इक्वल है तो, या बेस सेम है तो। तो क्या हो जाएगा, minus three x equal to sixty four, तो x equal to sixty four by three minus clear हुआ, समझ में आया क्या करना है? तो बहुत आसान हो जाता है ये क्वेश्चन आपका, ठीक है, बहुत आसान हो जाता है। तो अब आप समझ गए होंगे कि क्या आपको एग्जैक्ट करना है, और इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए दोनों क्वेश्चन का अच्छे से। अब आगे बढ़ते हैं अपने तीसरे पॉइंट पे। क्या है हमारा तीसरा पॉइंट? हम लोग पढ़ लिए मल्टीप्लीकेशन, पढ़ लिए डिवीजन, अब क्या पढ़ना है इसी में। तो अब तीसरा कंडीशन है जब पावर सेम रहे, जब पावर सेम हो तो और बेस क्या हो, मल्टीप्लाई में रहे, बेस क्या रहे, base are in multiply. Math पढ़ाते हैं, इंग्लिश ग्रामर पे ध्यान नहीं दीजिएगा, बस मैथ का जो समझाना चाह रहे हैं उसको समझिए, ठीक है, क्योंकि मैथ और इंग्लिश का कनेक्शन बहुत अलग है। आप मैथ को अपने कंसेप्ट से मिलाइए, अपने मीन्स अपना कंसेप्ट को क्लियर कीजिए, क्लैरिटी के साथ पढ़िए। यहाँ पे ग्रामर का कोई वैसा यूज होता नहीं। तो power same base are in multiply रहे तो क्या हो जाएगा आपका, तो रिजल्ट भी मल्टीप्लाई हो जाएगा। समझिएगा रिजल्ट क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा। अब इसको समझाते हैं एग्जैक्टली करना क्या है, इसको टाइप में करना क्या है, तो यहीं पे बता देते हैं। अगर ऐसा हो कि फाइव पे पावर सिक्स इंटू सेवन पे पावर सिक्स हो, क्या हुआ देखिए, पावर सेम है, समझ में आया, पावर सेम है लेकिन बेस क्या है, अलग है। पावर सेम है और बेस अलग है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, जब पावर सेम रहे और बेस अलग रहे तो आपको क्या करना है, बस मल्टीप्लाई कर दीजिए बेस को। रिजल्ट क्या होगा, base bases are multiply, multiplied, ठीक है, मल्टीप्लाई कर दीजिए उसको, बेस को सिर्फ। जैसे वहां बेस एक सिंगल हो जाता था और पावर ऐड हो जाता था, यहां पे पावर सिंगल रह जाएगा और बेस मल्टीप्लाई हो जाएगा। यही आपका क्या हो जाएगा आंसर। क्लियर हुआ, समझ में आया? एक और दे देते हैं आपको। अगर फोर पे पावर एट इंटू फाइव पे पावर एट है तो ये आपका क्या हो जाएगा, ट्वेंटी पे पावर एट। तुरंत आंसर कर देंगे। क्लियर हुआ, समझ में आया? तो ये था आपका तीसरा। अब चौथा समझते हैं क्या है।
चौथा आपका है कि अगर आपको इस कंडीशन में दिख जाए, सेम जो हम आपको स्टार्टिंग में ही बताते आ रहे हैं कि इसका मतलब क्या होता है, पी एम एन ही होता है, ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई रहता है। क्लियर है? ऐसा नहीं समझिएगा कि मल्टीप्लाई नहीं होता है, हम आपको अभी पहले भी समझाए थे, उसी चीज को यहाँ पे हम अच्छे से लिखवा दे रहे हैं। फाइव क्या है, पी बाई क्यू पे पावर अगर एम है तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, पी पे पावर एम बाई क्यू पे पावर एम भी लिख सकते हैं। मीन्स अगर पांच बाई दो पे पावर आठ हो तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, फाइव पे पावर आठ अलग और दो पे पावर आठ अलग, और निकाल के सॉल्व करके अपना आंसर ले आएंगे। क्लियर हुआ? और एग्जैक्ट निकालना पड़ेगा, ठीक है। यह है आपका पांचवा। चौथा पांचवा आपका हो गया। अब छठा है कि अगर किसी भी पावर, किसी भी नंबर का अगर पावर जीरो हो जाए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। किसी भी पावर, किसी भी नंबर का अगर पावर जीरो हो जाए तो उसका रिजल्ट क्या हो जाता है, वन हो जाता है। जैसे अगर 66 पे पावर जीरो हो गया तो इसको हम जीरो नहीं बोलेंगे बल्कि वन बोलेंगे। एक्स पे पावर भी अगर जीरो है तो इसको फिर भी हम वन ही कहेंगे, ठीक है, क्योंकि एक्स के बदले चाहे कोई भी नंबर आ जाए होगा उसका रिजल्ट लास्ट में जीरो वन है। किसी भी नंबर के का पावर जीरो हो तो उसका रिजल्ट क्या होगा, हमेशा वन होगा। ये याद रखिएगा, एग्जाम में ये भी क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, ठीक है। क्लियर हुआ इतना? यही था आपका एक्सपोनेंट एंड पावर का पूरा टर्म एंड कंडीशन। अगर आपको पता है तो आप एग्जाम में ज्यादा अच्छा से क्वेश्चन कर सकते हो, ज्यादा अच्छा मीन्स आपका कंसेप्ट क्लियर रहेगा। तो जो भी लिखवाएं इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, या फिर अगर कॉपी में नोट कर रहे हैं तो बहुत बढ़िया है, अच्छे से नोट करिए और पढ़िए, ठीक है। तो एक्सपोनेंट, पावर एंड रेडिकल आपका क्लियर हो चुका है। अब आपको क्या पढ़ना है इसके आगे वो समझना। तो हम लोग चलते हैं, सीखते हैं कि जो सर्ड्स एंड इंडिसेज पे आ जाते हैं कि इसमें आपका जो मल्टीप्लाई है, डिवीजन है, ऐड है, सब्ट्रैक्शन है, वो कैसे करते हैं और क्या करते हैं। ये जो पांचों छह वो पॉइंट आपको बताए वो याद हो गया? बताइए, याद हो गया तो। अब आते हैं हमारा सर्ड्स एंड इंडिसेस, या फिर अब समझिए कि अगर फ्रैक्शन में आ जाए पावर, उसको अगर असेंडिंग डिसेंडिंग में अरेंज करने के लिए दे दिया जाए तो कैसे करेंगे। तो इसका सीखिए पहले असेंडिंग और descending, ascending and descending order, ठीक है, सबको पता होगा, आरोही और अवरोही क्रम, ठीक है, क्रम। अब क्या करना है, क्वेश्चन कैसा रहेगा वो समझिएगा।
ये है आपका क्वेश्चन, इसमें दे देगा कि सबसे बड़ा नंबर बताइए। देखिए असेंडिंग पूछ दे, डिसेंडिंग पूछ दे, या स्मॉलेस्ट पूछ दे, लार्जेस्ट पूछ दे, कुछ भी पूछ दे, बस जो अभी हम आपको सिखा रहे हैं जो मेथड, कुछ नहीं करना है, बहुत आसान है। तुरंत आप क्लियर कर लीजिएगा कि आपको असेंडिंग बताना है, डिसेंडिंग बताना है, स्मॉलेस्ट बताना है, लार्जेस्ट बताना है। कैसे एक ही कंसेप्ट से हम सारा कुछ फाइंड कर सकते हैं, बहुत आसान है, ठीक है। तो हम सबसे पहले आपको सिखा दिए ये कि जब भी रूट रहे, समझ में आ रहा है, जब भी रूट रहे आपका, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, फाइव पे power one by two, six है तो इसको क्या लिख सकते हैं, फोर पे पावर वन बाई सिक्स, इसको क्या लिख सकते हैं, टू पे पावर वन बाई थ्री। सबसे पहले इसमें कन्वर्ट कर लेंगे, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत? अब इसको समझ लीजिए, इतना कर लिए। अब क्या करना है, जो भी पावर आया है उसका एलसीएम निकालेंगे। क्या करेंगे, उसका एलसीएम निकालेंगे। तो सबके ऊपर में तो वन ही रहेगा, सबके ऊपर में क्या है, वन है, तो डिनोमिनेटर वाले का एलसीएम निकाल लीजिए। तो एलसीएम क्या होता है इसका, टू सिक्स और थ्री का क्या हो जाएगा, टू सिक्स और थ्री का सिक्स ही रह जाएगा आपका, सिक्स रह जाएगा, क्लियर है। टू सिक्स और थ्री का क्या रह जाएगा एलसीएम, सिक्स। अब क्या करना है आपको, बस ये समझिएगा, जब आप एलसीएम निकाल लिए हैं, अब आपको क्या करना है, जो भी बेस है सबको सिक्स में कन्वर्ट करना है। क्या करना है, सिक्स में कन्वर्ट करना है बेस को, मींस इस फ्रैक्शन के डिनोमिनेटर को, बेस नहीं, इस फ्रैक्शन के डिनोमिनेटर को, इस फ्रैक्शन के डिनोमिनेटर को और इस फ्रैक्शन के डिनोमिनेटर को, इसको हमको किसमें कन्वर्ट करना है, सिक्स में। तो टू में कितना मल्टीप्लाई करें जो कि सिक्स हो जाए, तो थ्री। तो देखिए अपने मन से हम कहीं भी मल्टीप्लाई नहीं कर सकते, जब आप डिनोमिनेटर में थ्री से मल्टीप्लाई किए तो न्यूमरेटर में भी थ्री से मल्टीप्लाई कर दीजिए। इसमें कितना मल्टीप्लाई करें जो कि सिक्स आ जाए, वन, तो ऊपर में भी वन। इसमें कितना करें तो टू, यहाँ भी टू। अब क्या आया आपका, फाइव पे पावर क्या हो गया, three by three into two six. Four पे पावर क्या हो गया, वन इंटू वन वन रह गया, और सिक्स इंटू वन सिक्स हो गया, जो पहले था वही रहा। और टू पे क्या आ गया, two by six, two into one two और थ्री इंटू टू सिक्स। अब इस फॉर्मूले देखिए, अब क्या हुआ कि सबका डिनोमिनेटर जो बेस है वो सिक्स ही आ गया। पहले ना ये स्क्वायर रूट था, ये सिक्स रूट था, ये क्यूब रूट था, ठीक है। अब तो सेम आ गया ना सबका रूट, समझ में आ रहा है, रूट सेम कर दिए, डिनोमिनेटर का एलसीएम निकालिए और रूट सेम कर दीजिए, ठीक है। न्यूमरेटर से कोई फर्क नहीं पड़ता। अब आपको पता है इसके बाद आपको क्या करना है, न्यूमरेटर वाला क्या होता है, इसका क्यूब ही समझिए, तो फाइव का क्यूब कर दीजिए और ये क्या रहेगा, वन बाई सिक्स के फॉर्म में आ जाएगा, और ये फोर वन है तो ये वन बाई सिक्स ही रहेगा, और ये टू का क्या हो जाएगा स्क्वायर, और ये वन बाई सिक्स के फॉर्म में आ जाएगा। जैसे आपको वन बाय स्टेप सिखाए थे पीछे वही कर रहे हैं, ठीक है।
अगर समझ में आ रहा है तो ठीक है, नहीं तो बैक जाइए, फिर से एक बार देखिए, दो बार देखिए, तीन बार देखिए, आपको समझ में ज़रूर आ जाएगा और उसके बाद इसको बनाइए। और अगर फिर भी डाउट हो रहा हो किसी भी चीज़ में तो आप हमारे Doubt solving session के साथ जुड़िए। कभी भी अगर आपके पास ये वीडियो कभी भी पहुँच रहा है, हम किसी भी दिन पढ़ा रहे हैं लेकिन आपको बहुत दिन के बाद भी मिल रहा है, बहुत दिन के बाद जुड़ रहे हैं हमारे क्लास से, तब भी आप पूछ सकते हैं, आपके डाउट को क्लियर ज़रूर किया जाएगा। ठीक है, समझ में आ रहा है? तो अब क्या करना है सबका, देखिए उस फॉर्म में ले आए। अब क्या करना है, फाइव का क्यूब क्या होता है, वन ट्वेंटी फाइव पे power one by six, four पे पावर वन बाई सिक्स और टू का स्क्वायर फोर हो जाता है, इस पे पावर वन बाई सिक्स। अब आपको समझ में आ गया होगा कि जो नंबर बड़ा वो नंबर बड़ा, जो नंबर छोटा वो नंबर छोटा। क्या बताइए, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन यहाँ पे ये दोनों नंबर जो हुआ सेम आ गया, फोर पे अंडर रूट सिक्स किए या टू पे थ्री किए, बात एक ही हो गया। ठीक है, तो दोनों सेम आ गया। अब आपसे पूछा जाता लार्जेस्ट, तो लार्जेस्ट क्या होता, ये हो जाता 125 वाला, क्योंकि सबका पावर तो सेम हो गया, तो जो नंबर बड़ा होगा उसका नंबर, उसका रिज़ल्ट बड़ा आएगा, जो नंबर छोटा होगा उसका छोटा आएगा। ठीक है, तो अगर लार्जेस्ट पूछा जाता तो ये, स्मॉलेस्ट पूछा जाता तो ये दोनों सेम हो जाता। ठीक है, तो अगर ऐसा क्वेश्चन आया तो इसमें सिर्फ आपको लार्जेस्ट ही पूछा जाएगा। और असेंडिंग डिसेंडिंग में सजाने के लिए आया तो आपको क्या करना है, ये वाला बड़ा और ये दोनों आपस में क्या रहेगा, बराबर रहेगा। ठीक है, तो एग्ज़ाम में कुछ भी पूछ सकता है, कैसा भी क्वेश्चन सेट कर सकता है। अब आप वहाँ देखिएगा कि हम तो अरेंज करने में कभी ऐसा देखे ही नहीं कि इन दोनों के बीच में इक्वल टू का रिलेशन आ रहा है। ऐसा भी क्वेश्चन में दे सकता है आपको। क्या करेगा, दे देगा, ये बोलेगा कौन सा रिलेशन सही है, ये भी देता है। तीन चार साल पहले अगर उठाइएगा रेलवे एसएससी दोनों का क्वेश्चन उठा लीजिए तो आपको ये दिखेगा कि इन तीनों के बीच में रिलेशन फाइंड करने दे देता है। तो कौन सा रिलेशन सही रहेगा, ये रहेगा root five is greater than, और क्या हो जाएगा, ये दोनों आपस में क्या रहेगा, इक्वल हो जाएगा, ब्रैकेट में आ जाएगा root six four equal to root three two. ये रिलेशन क्या होगा, सही होगा। और इसी में घुमा घुमा के तीन ऑप्शन और बनाए रहेगा तो आपका क्या हो जाएगा, ये आंसर हो जाएगा। क्लियर हुआ? ठीक है। और अगर डिसेंडिंग होता तो अभी चार आ गया, मान लीजिए यहाँ छह रहता तो ये बड़ा, उसके बाद ये, फिर ये होता, अगर ये छह रहता तो ये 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 होता। तो आप आसानी से असेंडिंग और डिसेंडिंग में कन्वर्ट कर लेंगे, स्मॉलेस्ट लार्जेस्ट ढूंढ लेंगे। क्या कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ? हुआ, हो गया। तो एक क्वेश्चन बना लीजिए, उसके बाद आपका ये क्या होगा, ascending descending largest smallest complete हो जाएगा। ठीक है, एक क्वेश्चन बनाइए अच्छे से। इसमें आपको असेंडिंग ऑर्डर में सजाना है, डिसेंडिंग सजाना, स्मॉलेस्ट लार्जेस्ट चारों बताना है। ठीक है, इसको जल्दी से बनाइए और अरेंज करके दिखाइए, ठीक है, तुरंत। तो हो गया होगा आप लोगों का, अगर बन गया होगा तो अच्छा है, नहीं तो चलिए हम बता देते हैं आपको, ठीक है, क्या करना है। तो सबसे पहले आपका क्या है, फाइव पे स्क्वायर है तो ये क्या हो जाएगा, वन बाई टू फाइव पर, ये क्या हो जाएगा फोर पे वन बाई थ्री, और ये क्या हो जाएगा टू पे वन बाई सिक्स, और ये क्या हो जाएगा थ्री पे वन बाई फोर। अब आपको क्या करना है, डिनोमिनेटर का क्या निकालना है, एलसीएम निकालना है। और पता है एलसीएम क्यों निकालते हैं, ताकि सबका डिनोमिनेटर को क्या करें, एक वैल्यू ले आए, ताकि हम आसानी से न्यूमरेटर का वैल्यू इस पे स्क्वायर पुट करके या क्यूब फोर जो भी आए उसको फाइंड करके हम बड़ा छोटा आसानी से निकाल सके। पता है, देखिए अप्रोच पहले सही समझिए कि करना क्या है इसमें, आखिर क्यों इतना कर रहे हैं, क्यों उसका एलसीएम निकाल रहे हैं। जैसे ही क्वेश्चन आया सबसे पहले आपके दिमाग में आ जाना चाहिए कि इसको इसमें कन्वर्ट करेंगे, फिर एलसीएम निकालेंगे, फिर सबके ऊपर भी कुछ कुछ आ जाएगा और नीचे डिनोमिनेटर सबका सेम आ जाएगा। जो ऊपर में आया सारे नंबर पे वो डाल के मल्टीप्लाई करके सॉल्व कर लेंगे और उसके बाद अरेंज कर लेंगे आसानी से। समझ में आ रहा है? अब एलसीएम निकाले, टू थ्री सिक्स फोर का क्या हो जाएगा, टू थ्री और सिक्स फोर का, तो ये आपका हो जाएगा बारह। अब क्या करना है हमको, इन सब के बारह लाना है, तो यहाँ पे इंटू सिक्स, यहाँ पे इंटू सिक्स, सबके बेस पर बारह लाना है, पता है। यहाँ पे फोर तो ऊपर में भी फोर करना पड़ेगा। ऊपर नीचे क्यों करते हैं, ताकि बैलेंस सेम रहे, क्योंकि अगर आप सिर्फ नीचे कर दीजिएगा तो वन बाय बारह हो गया तो, तो गलत हो गया ना, अपने मन से आप कैसे चार को बारह लिख सकते हैं। लेकिन जब आप चार चार दोनों जगह किए तो ये वन बाय थ्री है, क्योंकि ये फोर फोर तो आपस में कट रहा है, उसका वैल्यू तो वन ही है। जब भी काट दीजिएगा आप, ये जब चार बाय बारह कन्वर्ट हो जाएगा तो इसको जब भी काटिएगा तो वन बाय थ्री में ही आएगा। इसीलिए से हम किसी भी नंबर से अगर डिवाइड करते हैं तो ऊपर नीचे दोनों करेंगे, मल्टीप्लाई भी करते हैं तो ऊपर नीचे दोनों करेंगे। क्लियर हो गया? अब इसमें क्या करेंगे, इंटू टू इंटू टू, इसमें क्या करेंगे, इंटू थ्री इंटू थ्री, तो ये क्या हो गया, फाइव पे पावर सिक्स बाय बारह, ये क्या हो जाएगा, फोर पे पावर फोर बाय बारह, ये क्या हो जाएगा, टू पे पावर टू बाय बारह, और ये क्या हो जाएगा, थ्री पे पावर थ्री बाय बारह। क्लियर है? अब फाइव पे पावर सिक्स है, बहुत हो गया, निकाल लीजिएगा आप लोग। चार पे पावर चार है, टू पे पावर टू है, सबको फाइंड करना है।
तो इसका क्या होगा? इसको कैसे लिख सकते हैं? पाँच पे पावर छह और वन बाय बारह। इसको भी क्या करेंगे? चार पे पावर चार, वन बाय बारह। और ये क्या हो जाएगा? दो पे पावर दो है तो चार कर लेते हैं, डायरेक्ट लिख देते हैं एक बटा बारह और तीन पे पावर क्यूब है तो क्या हो जाएगा? सत्ताईस पे एक बाय बारह, ठीक है? इन दोनों को फाइंड करना है। तो आपको दिख रहा होगा, यहीं से दिख जाएगा, मल्टीप्लाई करने का ज़रूरत नहीं है। देखिए, अब हम इतना क्यों मल्टीप्लाई करें, क्यों फालतू को अपना समय बर्बाद करें कि हम फाइव का पावर सिक्स निकालें, समझिए क्यों इसमें टाइम वेस्ट करें। सीधा दिख रहा है कि अगर सबका ये सेम है तो हमको अंदर वाले नंबर से मतलब है, तो हमको दिख रहा है फाइव पे पावर सिक्स जो है बड़ा है फोर के पावर फोर से, पाँच के पावर छह है, कहा वो चार का पावर चार ही है। अगर वो चार का पावर आठ होता तो कंफ्यूजन होता, तब हम फाइंड करते। लेकिन जब आपको दिख रहा है तो आपका क्या हो जाएगा, ये बड़ा हो गया, उसके बाद ये बड़ा हो गया, उसके बाद आपका सत्ताईस बड़ा हो गया, तब आपका चार बड़ा हो गया, ठीक है। तो अगर असेंडिंग ऑर्डर में बोला जाए तो ये, उसके बाद ये, फिर ये, तब ये, और डिसेंडिंग बोला जाए तो ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, ठीक है। लार्जेस्ट बोला जाए तो ये, स्मॉलेस्ट बोला जाए तो ये। क्लियर हुआ? सब एक ही क्वेश्चन में बनाने सीख गया। और ये एग्जाम में पूछा हुआ सवाल है, ये एग्जाम में आपका बिल्कुल पूछा हुआ सवाल है, तो इस कंसेप्ट को आप क्लियर कर लीजिए बहुत अच्छे से, बहुत आसान है। क्या कंसेप्ट क्लियर हुआ? चलिए ठीक है, अब चलते हैं, देख लेते हैं इसका एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लीकेशन और डिवीजन क्या होता है। उसके बाद इससे, इस चैप्टर से जितना भी इंपॉर्टेंट सवाल होगा एग्जाम में आया होगा या आने का संभावना होगा, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन, हम आपको वो क्लियर करा देंगे। कोई दिक्कत बताइए, अगर कोई दिक्कत है तो बताइए, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत तो आके समझिए। अब आते हैं हमारे एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन पे। तो हम एक ही क्वेश्चन लेंगे, उसी से आप एडिशन और सब्ट्रैक्शन समझ जाइए क्या है। आपको क्लियर कर लेना है कि एडिशन सब्ट्रैक्शन में एग्जैक्टली होता क्या है, होगा क्या, ठीक है। तो सबसे पहले एक कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होना चाहिए कि प्लस माइनस माइनस होता है, माइनस माइनस प्लस होता है और प्लस माइनस माइनस होता है, ठीक है। प्लस माइनस रहे या माइनस प्लस रहे, सेम ही है ये दोनों। लेकिन इससे बस हम ये फाइंड करते हैं कि उन दोनों के बीच का रिलेशन क्या है। इससे ये कभी फाइंड नहीं हो पाता है कि उस नंबर के आगे कौन सा सिंबल रिप्रेजेंट करे। जैसे कि हम क्या कहना चाह रहे हैं, माइनस फाइव प्लस थ्री है, तो इससे ये पता चलता है कि माइनस पांच और प्लस तीन आपका, तो माइनस और प्लस क्या हो गया, माइनस। इससे ये पता चला कि फाइव और थ्री के बीच में आपको जो करना है वो एग्जैक्ट रिलेशन माइनस का है, मीन्स इन दोनों का आपको अंतर निकाल देना है, जोड़ना नहीं है, क्या करना है, घटा देना है। तो पांच में से तीन गया तो आपका दो आ गया। लेकिन ये दोनों ये कभी नहीं बताता है, ये दोनों ये कभी नहीं बताएगा कि इस नंबर के आगे क्या ले, ये दो का वैल्यू निगेटिव में आएगा ये, या ये दो का वैल्यू पॉजिटिव में आएगा। ये कैसे फाइंड करते हैं, तो ये समझिए कि दोनों में से जो भी नंबर बड़ा हो, कौन बड़ा है, पांच, उसके आगे जो भी साइन होगा उसके आगे आगे ये है, ये हुआ पीछे, समझिएगा। उसके आगे जो भी साइन होगा वही लग जाएगा। तो पाँच बड़ा है तो उसके आगे माइनस है तो यहाँ पे माइनस आ जाएगा। हमेशा बस ये याद रख लीजिए, ये आपको बताता है एग्जैक्ट रिलेशन करना क्या है, लेकिन जो प्लस माइनस का साइन क्या देना है वहाँ पर, ये कौन डिसाइड करता है, जो बड़ा नंबर होता है उसके मर्ज़ी से चलेगा। जैसे अगर यही माइनस फाइव और माइनस थ्री होता तो ये आपका क्या हो जाता, माइनस माइनस प्लस होता है, तो आप क्या करेंगे, प्लस आठ थोड़े ना दे देंगे, आपका गलत हो जाएगा। ये बस एक रिलेशन बताया कि ये रिलेशन क्या बता रहा है, माइनस फाइव और माइनस थ्री बस इतना बता रहा है कि ऐड होगा। यहाँ पे रिलेशन माइनस माइनस प्लस, इससे ये पता चला कि रिलेशन क्या है, ये कभी पता नहीं चला कि उस नंबर के आगे सिंबल क्या रहेगा। तो प्लस कर देंगे तो पाँच और तीन जोड़े तो आठ आ गया। लेकिन अब सिंबल देने के लिए क्या करेंगे, देखेंगे बड़ा कौन है, पाँच बड़ा है, पाँच के आगे क्या है माइनस, तो यहाँ भी माइनस लग जाएगा। क्लियर है कंसेप्ट, क्लियर है? अगर यही रहता फाइव माइनस थ्री तो भी क्या होता, जिसके आगे कुछ नहीं उसके आगे प्लस, तो प्लस माइनस माइनस ही होता। तो पाँच और तीन का अंतर निकालते दो, लेकिन बड़ा कौन है पाँच, और पाँच के आगे क्या है प्लस, तो यहाँ भी प्लस रहेगा, कुछ नहीं देंगे। अंडरस्टूड होता है जिस नंबर के आगे कोई सिंबल नहीं है वो क्या है प्लस है। तो ये कंसेप्ट क्लियर है आपका। अब आइए एक क्वेश्चन जल्दी से एडिशन का देखते हैं। एडिशन सब्ट्रैक्शन एक ही क्वेश्चन में आपको दे देते हैं और क्लियर कीजिए कंसेप्ट। ये आपका क्वेश्चन है, ठीक है। अब इसको आपको सॉल्व करना है सर्ड्स एंड इंडिसेज में, एडिशन और सब्ट्रैक्शन दोनों एक ही में दे दिया गया, अब समझ गए हम। इसमें क्या करना है, जो भी एडिशन वाला है पहले उसको अलग ऐड कर लीजिए, जो सब्ट्रैक्शन वाला है एक हमेशा याद रखिएगा अलजेब्रा के टर्म में, जब भी आपको दो तीन टर्म एक साथ प्लस माइनस में गिवन हो, माइनस वाले को अलग जोड़ दीजिए, प्लस वाले को अलग जोड़ दीजिए, माइनस वाला जितना है सबको जोड़ दीजिए और आगे बस माइनस लगा दीजिए, प्लस वाला जितना है सबको जोड़ दीजिए, आगे बस प्लस लगा दीजिए। अब उन दोनों के बीच का अंतर निकाल लीजिए और दो नंबर में कन्वर्ट हो गया तभी तुरंत आपको बताएँ कि कैसे फाइंड करते हैं और कैसे उसके बीच का सिंबल क्या होगा वो डिसाइड करते हैं, ठीक है। दोनों में जो बड़ा होगा आगे वही लग जाएगा सिंबल में। तो अब क्या है, ये दोनों एडिशन में, तो हम पहले इस रूट को सॉल्व करेंगे। तो पचहत्तर है तो हम इसको लिख सकते हैं पच्चीस इंटू थ्री, इसको भी लिख सकते हैं सोलह इंटू थ्री और इसको भी लिख सकते हैं फोर इंटू थ्री। क्लियर है। अब क्या होगा, पच्चीस परफेक्ट स्क्वायर है और ये सारा स्क्वायर रूट है, तो हम इसको बाहर निकालेंगे तो ये क्या हो जाएगा पांच रूट थ्री और ये क्या हो जाएगा फोर रूट थ्री और ये क्या हो जाएगा टू रूट थ्री। क्लियर है। सोलह बाहर निकला तो चार, चार बाहर निकला तो दो और पच्चीस बाहर निकला तो पांच। अब देखिए रूट वाला टर्म का सम समझिएगा, रूट थ्री और रूट थ्री और यहां भी रूट थ्री, सब रूट थ्री में आ गया। जिस तरीके से टू एक्स Plus five x plus six x को करते हैं कि एक्स वाला सब एक साथ तो एक्स हो जाता है और नंबर अलग से ऐड कर देते हैं, छह पाँच ग्यारह दो तेरह। बिल्कुल रूट वाला भी वेरिएबल का काम करता है। रूट के अंदर अगर कोई नंबर है तो वो वेरिएबल का काम करता है, अगर सेम है तभी हम उसको आपस में जोड़ सकते हैं या घटा सकते हैं, सेम नहीं है तो एज यूजुअल जैसा है वैसा ही आपका आंसर हो जाएगा। जैसे यहाँ भी सेम नहीं था लेकिन इनके बीच में ऐसा था कि सेम कर सकते थे तो आपको करना है, लेकिन जब आप फाइंड करके देख लिए कि अगर यहाँ ये आ जाता five root two plus six root three, तो इन दोनों के बीच में कोई बॉन्डिंग है, ये रूट थ्री और रूट थ्री है और कोई भी ऐसा टर्म नहीं है कि स्क्वायर रूट से बाहर निकलेगा तो सेम हो जाएगा, तो आप इसको कुछ नहीं कर सकते हैं, जैसा है वैसा ही आपका आंसर रह जाएगा। समझ गए? अब यहाँ पे क्या करना है, आपको जोड़ लेना है, तो रूट थ्री दोनों में कॉमन है तो यहाँ पे क्या आ जाएगा रूट थ्री और ये क्या हो जाएगा पांच चार नौ, ठीक है, क्लियर हुआ। और ये क्या है माइनस टू रूट थ्री है, क्योंकि माइनस वाला कोई और नंबर था नहीं तो ये सिंगल है तो सिंगल रह गया। अब क्या करना है आपको, ये प्लस ये माइनस, तो यहाँ भी रूट थ्री पहले ही लिख लीजिए क्योंकि एक्स जैसा है बिल्कुल। अब क्या है ये प्लस और वो माइनस, तो प्लस माइनस माइनस, तो घटेगा नौ में से दो गया तो सात। अब सिंबल किसका होगा जो बड़ा होगा, नौ बड़ा है तो इसके आगे प्लस, तो ये प्लस में ही रह जाएगा सात रूट थ्री, यही आपका क्या हो जाएगा आंसर। क्लियर हुआ? क्लियर हुआ? समझ में आया? समझ में आ गया होगा। अगर जिनको कोई दिक्कत हो जाए तो वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। तो अब आइए मल्टीप्लीकेशन देखते हैं, ठीक है। तो मल्टीप्लीकेशन में क्या करना है, इसमें बहुत सिंपल है। मल्टीप्लीकेशन में क्या करना है, तो इसमें आपका है कि जैसे आपको ये दे दिया जाए, क्वेश्चन है रूट फाइव इंटू टू पे पावर सिक्स इंटू थ्री पे पावर फोर। अब आपको ये क्वेश्चन में दे दिया गया है और इसको सॉल्व करना है, तो हम कैसे करेंगे? तो सबसे पहले इसको हम फाइव पे क्या कन्वर्ट करेंगे, वन बाई टू, ये क्या हो जाएगा टू का एक बाई छह, और ये क्या हो जाएगा तीन का एक बटा चार, ठीक है। अब आपको पता है बिल्कुल मल्टीप्लीकेशन और डिवीजन में जो असेंडिंग डिसेंडिंग का प्रोसेस है सेम रहता है, ठीक है। तो ये आपस में मल्टीप्लाई में है, ये क्या है मल्टीप्लाई में, ये आपको क्वेश्चन में दे दिया गया सॉल्व करने के लिए। अब आपको क्या करना है, बस इसको क्या करना है फाइव, सबके एलसीएम निकालिए, छह चार और दो का क्या हो जाएगा बारह, तो हमको इसके डिनोमिनेटर को बारह में बदलना है, तो दो गुना छह, छह गुना दो, तो यहाँ भी इंटू ऊपर छह, यहाँ भी ऊपर दो और यहाँ तीन, तो यहाँ भी तीन। क्लियर हुआ? तो ये क्या हो जाएगा फाइव का पावर सिक्स और ये क्या हो जाएगा एक बटा बारह, ये क्या हो जाएगा दो के पावर दो और ये क्या हो जाएगा एक बटा बारह, और ये क्या हो जाएगा तीन का पावर तीन और ये क्या हो जाएगा एक बटा बारह। अब क्या करेंगे हम सॉल्व कर लेंगे, तो कैसे करेंगे, तो फाइव पे पावर सिक्स एक बटा बारह, तो पांच के पावर छह को हम कन्वर्ट करेंगे, तो नंबर में ले आएँगे, ठीक है। तो पाँच के पावर छह क्या होता है, तो आपका पच्चीस गुना पच्चीस गुना पच्चीस हो जाएगा। क्या हो जाएगा, twenty five into twenty five into twenty five. तो ट्वेंटी फाइव का क्यूब रूट निकालना है हम लोगों को, एक बटा बारह है तो रहने देंगे, ये चार पे पावर एक बटा बारह आ जाएगा और ये नौ पे पावर एक बटा बारह आ जाएगा। इसमें कोई दिक्कत, इसमें कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब आपको क्या करना है, सबका पावर तो सेम आ गया ना, अब बस बेस को मल्टीप्लाई कर दीजिए, क्योंकि आप पहले ही पढ़े थे, थोड़ा देर पहले हम आपको एक्सपोनेंट पावर में पढ़ाए थे कि जब पावर इक्वल हो जाए तो बेस क्या होता है, आपस में मल्टीप्लाई हो जाता है, वही हमारा आंसर हो जाता है। तो अब आपको बेटर पता चला होगा कि सर्ड्स एंड इंडिसेज और एक्सपोनेंट पावर में रिलेशन क्या है, कैसे एक दूसरे को मिला के सवाल पूछा जाता है। इसलिए दोनों का कंसेप्ट क्लियर होना बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। कोई दिक्कत है तो बताइए, कोई दिक्कत है तो बताइए, इतना क्लियर है। अब क्या करना है, 25 का स्क्वायर होता है आपका 625 और 625 गुना 25 करना है आपको, है इस पे पावर एक बटा बारह। अब इसको हमको सॉल्व करना है तो मल्टीप्लाई कर लीजिएगा और जो आएगा आप अच्छे से सारे नंबर को मल्टीप्लाई कर लीजिए और वही आपका क्या आ जाएगा, आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत है तो बताइए। सबको क्या करना है, मल्टीप्लाई कर लेना है। चलिए कर देते हैं। तो 625 गुना 25 है, तो इसका शॉर्टकट हम कैसे कर सकते हैं मल्टीप्लाई, 25 को हम क्या लिख सकते हैं, सौ बटा चार लिख सकते हैं, सौ बटा चार लिख सकते हैं। तो आपको क्या हो गया, छह दो पांच डबल जीरो बाई चार, चार से इसको डिवाइड कर दीजिए, तो चार से एक बार में दो, चार पचे बीस, तो फिर दो बच गया आपका, एक मिनट, चार से एक दो दो बाईस, चार पचे बीस, फिर दो बचा, चार छक चौबीस, एक बचा दस हो गया, दो से आठ, दो बचा बीस, कितना आ गया पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस। तो पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस पे पावर एक बटा बारह, ये भी मल्टीप्लाई का तरीका आप यूज कर सकते हैं कि पच्चीस है तो गुना पच्चीस करने में समय लगेगा तो हम उसको सौ बटा चार लिख सकते हैं, तो डायरेक्ट डबल जीरो लगा और चार से डिवाइड कर दिया, वो ज्यादा आसान पड़ेगा, तो आपका आंसर आ गया। और ये क्या हो गया, चार पे एक बटा बारह, और ये क्या हो जाएगा, नौ पे एक बटा बारह। अब क्या करना है आपको, इसको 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 मल्टीप्लाई कर लीजिए, तो पंद्रह छह सौ पच्चीस गुना चार गुना नाइन पे पावर क्या हो जाएगा, एक बटा बारह। क्लियर हुआ? ये है आपका मल्टीप्लीकेशन का पूरा मेथड। तो जल्दी से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। तो ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे तो मिटा देते हैं जल्दी से। अब आते हैं डिवीजन पे कि डिवीजन इसका अगर आपको एग्जाम में दे दिया जाए तो कैसे करेंगे, ठीक है। तो देखिए वो भी बहुत आसान है। क्या करना है आपको इसके डिवीजन में, क्या करना है? अगर आपको ऐसा दे दिया जाए फोर और नीचे रहे क्यूब टू, ऐसा है, सिंपल समझिए, तो हम क्या करेंगे, यहाँ भी सेम फोर को क्या लिख सकते हैं, वन बाई टू, और यहाँ टू को क्या लिख सकते हैं, वन बाई थ्री, सेम कर दीजिए, दोनों का एलसीएम निकाल लीजिए, तो सिक्स आ गया, तो यहाँ पे मल्टीप्लाई थ्री कीजिए, यहाँ पे थ्री, यहाँ पे टू, यहाँ पे टू, क्योंकि जो एलसीएम आता है डिनोमिनेटर को वही बनाते हैं, और जो नंबर उसमें मल्टीप्लाई करते हैं एलसीएम को लाने के लिए वही ऊपर नीचे ऊपर नीचे दोनों में मल्टीप्लाई करते हैं, पता है आपको। तो यहाँ भी थ्री, यहाँ भी थ्री, यहाँ भी टू, यहाँ भी टू, अब आपका आ गया। इसको क्या लिख सकते हैं, फोर पे power three by six by two पे टू बाई सिक्स। देखिए सिक्स सिक्स आ गया, सेम हो गया। अब क्या करना है आपको, फोर का ये क्यूब हो जाएगा और ये वन बटा सिक्स लिख सकते हैं, और इसको टू का स्क्वायर वन बटा सिक्स लिख सकते हैं। तो अब आपका क्या हो जाएगा, फोर का क्यूब क्या होता है बताइए, सिक्सटी फोर पे पावर एक बटा छः और ये आपका दो का पावर चार हो जाता है, तो इस पे पावर एक बटा छः। अब क्या करना है, पावर सेम हो गया, यहाँ भी पावर क्या हो गया, सेम हो गया, सिंपल समझिए। तो क्या हो जाएगा, ये भी सिक्सटी फोर बाई फोर और पावर एक बाई छः, तो चार से सोलह, चार से चौसठ, सोलह बार में, तो सोलह का पावर एक बटा छः। अगर ये आंसर में रहा तो ये करेंगे, नहीं तो इसके आगे भी आप इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में कर सकते हैं। सोलह को क्या लिख सकते हैं, दो का पावर चार और एक बटा छः, तो आपको पता है एक बटा छः ये क्या हो जाता है, दो चार इंटू एक बटा छः हो जाएगा, और दो दूनी दो तीन, तो क्या हो जाएगा दो, दो बटा तीन, यही आपका क्या हो जाएगा आंसर। क्लियर हुआ, समझ में आया मल्टीप्लीकेशन और डिवीजन मेथड। तो इतना ही था अब आप, आपका सर्ड्स एंड इंडिसेज में आपको जानना। सिर्फ एक पॉइंट बच गया है तो हम आपको वो बता देते हैं। एक याद आ गया अचानक कि अगर कभी भी पावर निगेटिव हो जाए, पावर क्या हो जाए, निगेटिव हो जाए, तो क्या करना है। तो जैसे सिंपल समझिएगा कि फाइव पे power minus one by two हो जाए तो कुछ नहीं करना है, जब भी पावर निगेटिव हो जाए बस बाय में लिखेंगे, इसको वन बाय फाइव कर देंगे। निगेटिव के बदले हम वन बाय उस फॉर्म को ले आते हैं, निगेटिव खत्म हो जाता है। अब क्या है आपका वन बाय टू है, तो अब आपका वन बाय टू रहेगा ही रहेगा। अगर जैसे फाइव पे पावर माइनस टू होता तो हम क्या करते, वन बाय फाइव हो जाता और पावर क्या हो जाता स्क्वायर। तो इसको कहीं कहीं ऐसे भी लिखा हुआ मिलता होगा, क्योंकि वन का स्क्वायर कितना भी कीजिए एक ही रहता है, तो पांच पे स्क्वायर लिख देता है। कोई दिक्कत है तो बताइए, समझ में आ गया। अब अगर ऐसा रहा, ये अगर है, एक मिनट, अगर ये है फाइव पे पावर माइनस एक बटा दो, अब आप क्या कीजिएगा, अब आप क्या कीजिएगा ये बताइए। माइनस एक बटा दो है तो अब आपको क्या करना, यही सेम क्वेश्चन, अब आप इसको एक फॉर्म में और लिख सकते हैं, माइनस बाहर, एक मिनट, माइनस यहां नहीं, सॉरी सॉरी, सेम क्वेश्चन हो गया, ये दोनों तो सेम ही रहेगा, क्या करना है वही चीज, लेकिन हम जो देना चाह रहे हैं वो ये है कि अगर रूट में रहा फाइव, ठीक है, और माइनस बाहर रहा, तो हमेशा याद रखिएगा अगर बाहर है तो वो बाहर ही रहेगा, किसी भी नंबर के अंदर रूट के अंदर माइनस नहीं जाएगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि अब इसको ऐसा आप लिख दिए माइनस फाइव लिख देंगे, क्लियर है, ऐसा नहीं लिखना है, समझ में आ रहा है? ऐसा कभी नहीं, ये गलत हो जाता है, ये क्या है, गलत हो जाता है, यही सही है सिर्फ, ठीक है। तो हमेशा रूट के बाहर ही निगेटिव साइन आएगा, हमेशा क्या होगा, बाहर आएगा, ठीक है। जैसे अगर ये हो जाए माइनस फाइव पे पावर वन बाई टू रहता, माइनस फाइव पे क्या रहता, वन बाई टू, तो अब आपको क्या करना है, वन बाई टू के बदले आप रूट देते हैं तो ये माइनस बाहर कर देना है और इसको क्या करना है, रूट फाइव लिखना है। ये कहना चाह रहे थे एग्जैक्टली, समझ में आया? निगेटिव साइन बाहर ही रहेगा, इसके बदले जो पड़ेगा वो दे देंगे। अगर यहाँ थ्री रहता, माइनस फाइव पे वन बाई थ्री होता तो क्या हो जाता, माइनस और ये अलग और यहाँ पे थ्री हो जाता। क्लियर हुआ, समझ में आया? तो यही एक बच गया था, तो आपका पूरा कंप्लीट हो गया। अब आपको इस पे एक्सपेक्टेड क्वेश्चन मिल जाएगा, तो अगले क्लास में इसका जितना भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो देख लें, और वो क्लास बिल्कुल ना छोड़ें क्योंकि वो क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है आप लोगों के लिए। तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं। सबसे पहले जो नए चैनल पे वो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन पे दबा दीजिए, क्योंकि आपको मेरा सारा अपडेट मिलेगा और आप अच्छे से एक एक चीज कवर कर सकते हैं। और प्लेलिस्ट में जाइए, जिनका मैथ वीक है वो बेसिक मैथमेटिक्स पढ़ लीजिए, वहां पे शॉर्टकट ट्रिक है वो पढ़िए। RRB NTPC 90 डे कोर्स है, उसमें जाके सारा सब्जेक्ट का पढ़ाई हो रहा है, अच्छे से कवर कर लीजिए, ठीक है। और मीन्स ये निश्चित बात है, ये फिक्स है कि आपका स्कोर बेहतर होगा, आप एग्जाम में बहुत अच्छा स्कोर करेंगे। बस हमारे साथ बने रहिए 90 दिन तक। और आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।